Hello दोस्तों, मैं हूं विपिन कुमार सक्सेना और मैं फिर आ गया हूं आपके साथ एक और नए पॉडकास्ट के साथ। मेरे साथ आज हैं सीए Suraj Kapoor. ये मेरा बहुत ही पुराना दोस्त है। चलिए आज जानते हैं इसकी स्टोरी। एम एन ए में बनाया है इन्होंने अपना नाम, आता है इनको कंसल्टेंसी में हर काम, घूमने फिरने और स्पोर्ट्स में है इनकी रुचि। आइए मिलते हैं सीए Suraj Kapoor से। माफ करिएगा अगर मुझसे हो गई हो कोई त्रुटि। हेलो सूरज, कैसे हैं आप?
है तो बढ़िया हूँ, आप बताओ।
बढ़िया भाई, कैसा लग रहा है आपको आज मेरे साथ ये पॉडकास्ट रिकॉर्ड करते हुए?
आपको कैसा लग रहा है मेरे घर में बैठ के?
<laughs>
<laughs> पहली बार मिले हैं हम।
आ, नहीं यार, पहली बार तो नहीं मिले, दोस्ती हम लोग की तो बहुत पुरानी है।
अरे हाँ, लेकिन as a professional।
Hmm right, as a professional C A Suraj Kapoor, मैं आपसे पहली बार इंटरव्यू कर रहा हूँ। इंटरव्यू क्या, एक फ्रेंडली पॉडकास्ट है दोस्तों के बीच में।
हम्म
तो सूरज भाई, सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि क्यों सीए ही क्यों, ऐसा क्यों कि तुमने इस कोर्स को चुना?
हम्म um, ऐसा क्यों कि मैंने इस कोर्स को चुना? Um back in my school days, like I was not good in studies, ठीक है।
हम्म
मैं पढ़ाई तो इतना वीक था, क्लास एट तक जो है, like I used to rank around in thirty people, twenty twenty five. तो मन तो था नहीं पढ़ाई में इतना कुछ, लेकिन फिर ना स्कूल चेंज हुआ तो पापा ने लाइक कहा लाओ स्कूल बदल के देखते हैं एक बार कि बदले वो कुछ बदल जाए।
हम्म
तो when I went to this L P S school, तो um, जो फ्रेंड सर्कल बना एक तो वो,
उस फ्रेंड सर्कल का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट मैं भी हूँ, जो इनका फ्रेंड सर्कल बना। हाँ भाई, आप कुछ कह रहे थे?
अच्छा देखो देखो अगर फ्रेंड सर्कल की बात आ रही है तो हम लोग जब स्टार्टिंग में स्कूल गए थे तब ये बंदा, इसके पास बैठने के लिए भाई प्रिविलेज थी, दो लड़के लौंडे लड़े हुए हैं, भाई मेरे को बैठना है तुम्हारे साथ, मेरे को तुम्हारे साथ बैठना है।
आ, उस टाइम पे मैं थोड़ा सा अच्छा था पढ़ाई में, बट ठीक है, उसकी बात नहीं कर रहे आज, it is about Suraj.
and And फिर जब हम लोग गए तो बैठे साथ, चलो ठीक है साथ में बैठे तो ये था। एंड जो साथ में दोस्त थे शोभित, वन ऑफ देम, तो they act as a like com as competent, like they were competent enough. So एक था कि यार ठीक है उन्हीं के साथ रहना है, तो जब उनके साथ रहते उनका भी देखो गोल था, वो भी इतने स्ट्रांग नहीं थे उस टाइम पे पढ़ाई में, लेकिन हम लोग, मैं और शोभित आपस में एक दूसरे को कंपटीशन देते रहते थे।
Hmm
फिर ठीक है अब बढ़ रहे तो अपने आप को ना, मतलब हम लोग को पता भी नहीं लगा, we are more indulging in studies now, तो हम लोग को पता भी नहीं लगा। फिर ना एक फिर हम लोग आपस में पढ़ने लग गए थे, ठीक है दोस्त थे ही थे, और फिर आपस में अब जब कंपटीशन क्रिएट हो जाता है तो उससे हम दोनों का ही स्टैंडर्ड बढ़ा, ठीक है।
hmm right
and अब जब स्टैंडर्ड बढ़ गया ना तो टीचर्स ने एक्सपेक्टेशन खड़ी कर दी, ठीक है।
राइट.
तो टीचर आते थे, ठीक है ये लड़का सीए बनेगा, ये लड़का सीए बनेगा, ये लड़का सीए बन जाएगा, बस प्यार में नहीं पड़ना चाहिए इसको।
<laughs> सूरज मेरा बहुत पुराना दोस्त है और he is a chartered accountant. जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि एक सीए और उसकी दुनिया एक सीए से अच्छा कौन बता सकता है। तो हम लोग इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ये सब छोटी मोटी चीज़ें होती रही स्कूल में। स्कूल में क्या था, एक हम लोग का फ्रेंड सर्कल बन गया था कि सात आठ लड़के थे। एंड ज़्यादातर क्या होता है, जब आप लोग सोचते हैं ना कि सात आठ लड़कों का ग्रुप है तो सब नालायक होंगे, बट हम लोग के साथ कुछ उल्टा था। हम लोग एक दूसरे को थोड़ा सा मोटिवेट करते रहते थे कि भाई तू थोड़ा सा पढ़ लियो मस्ती तो होती रहेगी, तू थोड़ा सा पढ़ लियो तो मस्ती तो होती रहेगी। तो इससे क्या हुआ ना कि सारे ही सात आठ लड़के जो थे वो पढ़ाई में एक दूसरे की हेल्प करने लग गए और धीरे धीरे करके एक दूसरे की छोटी छोटी मिस्टेक्स, जैसे मेरे को मैथ्स नहीं आती है, इसको हिंदी नहीं आती है, तो इम्प्रूव करने लग गए। सो uh, हाँ सूरज, आप बता रहे थे बाकी फिर कैसे आपने सीए को चूज किया।
देखो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था।
<laughs>
<laughs> जो <laughs> कुछ जो अच्छे थे पढ़ने में वो आगे बैठे सबसे फर्स्ट सीट में, जो उनसे बेकार वो पिछली वाली सीट में, जो उनसे बेकार वो आखिरी वाली सीट में।
हम्म <laughs>
छह बच्चे तो बंदे ऐसे बन गए, सातवां बंदा वो अलग से बेचारा लड़कियों के साथ बैठना पड़ता था उसको।
हम्म हम्म हम्म
उसको ऐसा नहीं था रुचि थी लड़कियों में, उसको हम लोग जगह नहीं दे रहे थे ना उस बंदे को, इसलिए वो बेचारा उनके साथ बैठ रहा था।
हम्म हाँ, तो भाई सीए में कैसे आए, मेन पॉइंट पे आते हैं।
हम्म, तो मैंने जैसे बताया आपको कि टीचर ने इतनी एक्सपेक्टेशंस खड़ी कर दी कि यार ये सीए बनेगा, एंड उस टाइम पे लगता था कि ठीक है सीए एक तोप है, ठीक है अब इसको तो करना है।
हम्म
फिर जैसे अब अब बच्चा से पूछा जाए कि जो इंजीनियरिंग कर रहा है, बीटेक कर रहा है, तो उसको आईआईटी में ही क्यों जाना है, तो फिर लाइक it was, हम लोग अब सीए में थे तो फिर टीचर ने एक्सपेक्टेशन कर दी कि हाँ ठीक है सीए एक वन ऑफ the best है, ठीक है सीएस है, वो बाकी चीज़ें भी आई सी आई सी डब्ल्यू ए है, कॉस्ट है, तो वो सब अच्छी है, लेकिन सीए सबसे ज़्यादा टफ है।
हम्म हम्म हम्म।
अब जब पढ़ाई में अच्छे हो गए, फिर अब जब लेना ही है टक्कर तो फिर अच्छी चीज़ से लो, फिर ये सीए ऐसे जर्नी स्टार्ट हुई सीए की।
अच्छा, तो मतलब सीधा अगर मैं बोलूं तो ये था कि हम लोग को बताया गया सीए कोर्स कॉमर्स फील्ड में सबसे टफ है, तो हम लोग बस कूद गए कि भाई ये सबसे टफ है, ये कर लिया तो फिर कुछ तो उखाड़ा है फिर जिंदगी में, राइट।
हम्म हाँ, और हाँ मेन तो पैसे तो कमाने ही है, अब सबसे ज़्यादा बोलते ही इसमें ही पैसे हैं, सीए कोर्स में
हाँ, और और हम लोग को छोटे पर बताया भी ये गया था कि सीए कोर्स में पैसे बहुत हैं।
बहुत पैसे हैं। अब आगे जाके पता लग रहा है कि कितने पैसे हैं।
अब आप जब <laughs> सो, जब आप सीए में आ गए तो आ, मुझे बताइए, बिल्कुल फाउंडेशन से शुरू करते हैं।
ओके, uh, मेरी जो जर्नी स्टार्ट हुई लाइक आफ्टर ट्वेल्थ, अब तो था ही कि सीए तो करना ही है। जैसे ही ट्वेल्थ पेपर मेरे ओवर हुए तो मैं अपनी I P C C C A foundations की स्टडीज़ में बैठ गया कि अब पेपर ये क्लियर करना है।
हम्म
तो टू और थ्री मंथ अपने पेपर मैंने दिए, जून में अराउंड होते हैं, ठीक है। तो हम लोग पेपर ट्वेल्थ के ख़त्म होते हैं अप्रैल में, तो दो तीन महीने होते हैं, तो उसमें अपनी प्रिपरेशन सबने स्टार्ट कर दी थी।
हम्म
कोई कोचिंग कर रहा है, कोई कैसे कर रहा है, तो मैंने भी अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करी एंड ठीक है पेपर दे दिया, ठीक है। अब जब तक वो पेपर दिया तब फिर उस टाइम तक जून तक जो बाकी कॉलेजेस होते हैं तो उनका भी हो जाता है कि यार एंड देख यार अब सबको ना एक वो रहता है कि यार कॉलेज जाना है या सीए के साथ नहीं करना है।
हम्म राइट। हम्म हम्म हम्म। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन रहता है सबके दिमाग में कि सीए के साथ आपको एक नॉर्मल ग्रेजुएशन करना चाहिए या फिर आपको करस्पॉन्डेंस से ग्रेजुएशन डाल देना चाहिए। लेकिन एक क्या होता है कि सीपीटी का उस टाइम पे जो हम लोग के टाइम पे चलता था, जो अब फाउंडेशन है, उसका रिजल्ट आने से पहले ही आपको कॉलेजेस का डिसीजन लेना पड़ता है और उनमें अप्लाई करना पड़ता है, otherwise you will be late for the year.
सो, हाँ, आप बता रहे थे आगे।
हम्म तो अब तो फिर इस the mean time मैंने अपना ना अ, जो ड्यू के हैं पेपर्स, वहाँ पे ड्यू का भी जो ऑनलाइन होता है वहाँ पे वो सब गया, अपने कॉलेज में गए। तो वहीं पे ही मैं अपना एडमिशन का था, मेरा पहला डे था वहाँ पे एडमिशन प्रोसेस का, तो वहीं पे ही मैं दिल्ली में ही था, तो वहीं पे मैंने देखा यार ओके यार मेरा सी पी टी क्लियर हो गया है, ठीक है। I wasn't expecting कि होगा या नहीं होगा, पेपर लीक गया था।
hmm hmm सो मतलब जब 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 आपका रिजल्ट आया, you are already in Delhi, आपने लखनऊ छोड़ दिया था।
hmm हाँ, लखनऊ छोड़ दिया था, I was in college.
okay.
C P T वहाँ पे क्लियर हो गया। एंड अब नई सिटी थी, you don't know anything, अब I P C C start करना है, कैसे स्टार्ट होगा, और आप घर छोड़ के आए हो, आपको रहने का भी नहीं पता, अपना खाना पीना कैसे होगा, ट्रैवलिंग कैसे करोगे, आपको कॉलेज के बारे में भी नहीं पता है कि कितनी अटेंडेंस वहाँ पे देनी है, टीचर्स कैसे हैं, वो कोऑपरेट करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि आप एक तरीके से कॉलेज भी कर रहे हो, फिर उसके साथ साथ एक्स्ट्रा अपना I P C C पे भी ध्यान दे रहे हो।
hmm हम्म हम्म
तो अब फर्स्ट अटैम्प्ट तो मेरा, इसलिए मैंने I P C C का अपना डिले कर दिया, क्योंकि I was कि अपने को कॉलेज में देखना था कि कॉलेज में क्या सीन है, कि how the things are turning around.
हम्म राइट। hmm
And the other thing is कि यार अगर आप प्रॉपर रेगुलर कॉलेज कर रहे हो तो you can not, you have the time and you can not do the articleship at that time.
hmm Okay. So मैं व्यूअर्स को बताना चाहूँगा कि back in our days online coachings का उतना ट्रेंड नहीं था। सो, आपको फिजिकल क्लासेस जानी पड़ती थी। अगर आपको सैटेलाइट क्लासेस भी करनी है तो आपको एक सेंटर पे जाके रिकॉर्डेड क्लासेस या फिर लाइव लेक्चर्स देखने पड़ते थे। उस टाइम पे लैपटॉप या अपने आपके फोन्स पे क्लासेस हम लोग को अवेलेबल नहीं थी। सो I P C C की प्रिपरेशन जो थी वो कैसी थी? फर्स्ट ग्रुप आप देना चाह रहे थे या सेकंड ग्रुप देना चाह रहे थे? क्योंकि बच्चों को तो सबसे पहला कंफ्यूजन यही होता है, एक दूं, दो दूं, दोनों दे दूं, कुछ भी मत दूं, उसका क्या सोचा आपने?
यार जब पता है पेपर देखा मैंने कहा ये तो इतनी पतली पतली बुकें हैं, ये तो क्या है, ठीक है ये तो हो जाएगा, मैथ्स की तो इतनी मोटी मोटी बुकें होती थी, ये तो इतनी पतली पतली बुकें हैं, ये तो मैं दोनों ही ग्रुप दूंगा साथ में, ठीक है।
हाँ हाँ। ओके।
तो ऐसे मोटिवेट हो गए। लेकिन ना स्कूल में एक चीज़ होती है जो हम लोग I P C C में या फिर सी ए कोर्स में नहीं हो पाता, रेगुलरिटी, ठीक है।
राइट।
आप के टीचर्स या फिर आपको ना कोई बंदा है वो ऊपर से फोकस कर रहा है कि ठीक है ये आपको कंप्लीट करना है, ये आपको इतना पार्ट कंप्लीट करना है। तो I P C C में था कि चल दोनों ग्रुप देंगे, स्टार्टिंग में तो ये सोच के चले थे कि दोनों देंगे, स्कूल की ऐसे।
अच्छा, ऐसा क्यों होता था कि मतलब जैसे स्कूल में हम लोग जब होते थे तो स्कूल में हम लोग से सारे होमवर्क हो जाते थे।
हम्म
सुबह स्कूल जाते थे सात बजे, दोपहर तक दो बजे तक हम लोग का स्कूल रहता था। फिर उसके बाद कोचिंग हम लोग करते थे, अकाउंट्स, मैथ्स, इन सब की, उसका भी होमवर्क मिलता था। पर नेक्स्ट डे स्कूल जाने से पहले कोचिंग, स्कूल, सारे होमवर्क कंप्लीट। बट जैसे ही सीए में आए या ग्रेजुएशन में आए, हम लोग का टाइम टेबल थोड़ा सा बदल सा जाता है। स्कूल के बाद क्या होता है ना, थोड़ा कॉलेज लाइफ में आप उतने पंचुअल नहीं रहते हो, उतना आपका डिसिप्लिन नहीं रहता है। ऐसा क्यों होता है सबके साथ?
अ, पहली बात है फोकस की, आप पे कोई फोकस नहीं कर रहा होता है, क्योंकि स्कूल टाइम पे जो टीचर्स होते हैं आप फेस टू फेस होता है, वो आपको फोकस करते हैं, आपको अटेंशन देते हैं, ठीक है, वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कुछ, and you want to prove them right also.
हम्म राइट। हम्म
When आप जब सैटेलाइट क्लासेस करते हो तो वहाँ पे वो टीचर ना, एक तो फेस टू फेस इंटरेक्शन नहीं होता है, ठीक है, तो वो बोलता है कि ठीक है आपको मोटिवेट करता है, लेकिन you don't feel personal with this things.
hmm हम्म hmm hmm राइट।
और फिर आप वो ना टीच वो कहीं से मोटिवेशन आता नहीं है। फिर ये होता है कि अब सी ए फाइल प्रोफाइल में आपको वो मोटिवेशन खुद से अपने अंदर से लेके आना है कि हाँ ठीक है, अब मेरे को देखना है कि ये मेरे को क्लियर करना है। कोई टीचर नहीं है, कोई थर्ड पर्सन नहीं है, मम्मी पापा भी नहीं है आपके जो आपको मोटिवेट करेंगे।
हम्म।
You live in different cities, अब आपको खुद ही देखना है कि how do you have to go for it.
Main reason ये है कि हमारा कोई शेड्यूल नहीं होता है, हमें कोई डांटने वाला नहीं होता है, हमें किसी को होमवर्क चेक नहीं कराना है कि आज मेरा होमवर्क हुआ है कि नहीं हुआ है, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो, उससे क्या होता है ना कि जैसे जैसे आप बड़े होते हो, आप कॉलेज लाइफ में आते हो, तो आप चीजों में अपना डिसिप्लिन खो देते हो, थोड़ा सा रोज काम करना बंद कर देते हो, तो इसलिए वो चीजें लैक करने लगती हैं। हाँ, तो सूरज, फिर आपने मतलब बोथ ग्रुप्स का सोचा, तो उसकी प्रिपरेशन कैसी रही?
हम्म वो ग्रुप का प्रिपरेशन था, ठीक है। अब मेरी जब क्लासेस अपनी ख़त्म हो गई एंड ठीक है, मैं कुछ ज़्यादा ही अपने आप को ओवर एस्टिमेट कर लिया था, तो फिर जब पता लगा कि यार ये तो हो ही नहीं रहा है, क्लासेस ख़त्म नहीं हो रही, होमवर्क मैंने ख़त्म करा नहीं है, प्रिपरेशंस मेरी हुई नहीं है, एंड अब तो फिर दोनों ग्रुप जाके कुछ मतलब कुछ कर नहीं लोगे, ठीक है, मतलब ये नहीं आप कुछ ज़्यादा अचीव कर लोगे, ठीक है, फिर एक ही ग्रुप दे लेते हैं, अभी तो टाइम था ही था, <laughs> कॉलेज में है, तीन साल पढ़े हैं, हो जाएगा।
हम्म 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 This is one of the main important mistakes which I also did. एक लेड बैक एटीट्यूड होता है जब हम लोग कॉलेज टाइम पे होते हैं, तो हम लोग को लगता है कि अभी तो तीन साल है, लाइफ बाकी है, अभी तो बस जस्ट पास हुए हैं, जवानी शुरू हुई है, तो आराम से कर लेंगे। सो, इसकी वजह से काफी चीजें डिले हो जाती हैं। तो फिर I P C C में जो
I P C C में फिर मैंने ग्रुप वन दिया एंड मेरा ग्रुप वन पहले अटेम्प्ट में क्लियर हो गया।
ओके।
फिर उसके बाद सेकंड ग्रुप के अटेम्प्ट की बारी आई, तो फिर सेकंड का भी अपना जो है नॉर्मल क्लासेस स्टार्ट करी।
हम्म
उसके बाद ग्रुप वन क्लियर होने के बाद एंड उसकी भी क्लासेस देखी, तो लेकिन जब गए पेपर दिया, पेपर ग्रुप वन का इनफैक्ट थोड़ा ना डाइसी था, I don't know whether it be clear और नॉट, ठीक है, तो पहली बार दे रहे थे I P C C का, तो कुछ पता ही नहीं था कैसे होगा।
हम्म हम्म
तो जब पेपर दे के निकले बाहर तो लगा था यार तो फेल हो गए इसमें, तो फेल हो गए, लेकिन बाई चांस पास हो गए थे। लेकिन जब ग्रुप टू का सेकंड अटेम्प्ट जब दिया, I P C C का सेकंड ग्रुप दिया, I was being confident, हाँ ठीक है ये तो बहुत बढ़िया पेपर गया है, इसमें तो पक्का पास है।
हम्म हम्म। अच्छा, तो क्या पास हो गए फिर, या फिर उस बार आई सी ए आई ने कुछ नया चीज करा आपके साथ?
आई सी ए आई तो अलग लेवल है, ठीक है, आई सी ए आई को कौन बोलेगा कुछ, गलती हमारी ही है, <laughs> फेल हो गए।
<laughs> सो उस अरे फिर कैसी फीलिंग हुई? अच्छा, जो बच्चा हमेशा से पास होता चला आ रहा है, ट्वेल्थ में नाइन्टी परसेंट, सी पी टी एक अटेम्प्ट में पास, I P C C group one एक अटेम्प्ट में पास, फिर जब ग्रुप टू की बारी आई और पहली बार फेलियर का सामना हुआ तो कैसा लगा?
हम्म। एक सेटबैक रहता है कि यार तुम फेल हुए हो, लेकिन I didn't take it as personal, ठीक है, ये एक प्रोफेशनल चीज़ें हैं, प्रोफेशनल चीज़ को पर्सनल से चीज़ें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने कहा ठीक है, I think मेरी प्रिपरेशन में थोड़ी कमी थी, मैं और इम्प्रूव कर सकता था क्योंकि कुछ चैप्टर्स मैंने छोड़ के गया था, तो मैं था कि यार अगली बार इसको और अच्छे से कर लूँगा, वो फिर क्लियर हो गया।
हम्म। ओके। अच्छा, मैं एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट पूछना चाहूंगा, जैसे कि जब आप डिफरेंट सिटीज में जाते हैं, आपके पास आपकी मम्मी नहीं होती जो सुबह सुबह आपको चाय बना के दे रही हो, आपका भाई नहीं होता है जो आपको एग्जाम हॉल में छोड़ के आ रहा हो, आपके पापा नहीं होते हैं जो पूछ रहे होते हो बेटा कि पैसे तो नहीं चाहिए, तेरा पास पैसे हैं कि नहीं है।
हम्म।
सो, वो एक्सपीरियंस कैसा है, एक hostel life for a C A student कैसी रही?
अम, ये एक सही क्वेश्चन है। अम, क्या हुआ कि जब भी आप ना, एक तो आप बहुत नर्वस होते हो जी, आप नई सिटी में जा रहे हो, पेपर देने जा रहे हो, आप बहुत नर्वस होते हो। मैं तो बस अ, जब पेपर देने गया जा रहा था तो पहला पेपर था, तो मैं खासकर पहले पेपर में आप सब नर्वस रहते हैं, तो I was expecting यार मेरे भाई का कॉल आ जाए, मम्मी का तो कॉल आता रहता है, मेरे भाई का कॉल आ जाए, वो एक बार मेरे को मोटिवेट करते, पेपर अच्छा चला जाएगा, मेरे भाई का कॉल आ जाए, अब मैं नहीं करूँगा, <laughs> मैं चाह रहा हूँ वो मेरे को कॉल करे।
हम्म हम्म हम्म
तो उसका कॉल, बस मैं अपना मोबाइल देख रहा हूँ कब आएगा, तो बस पेपर शुरू होने से पाँच मिनट पहले आया, तो I feel कि हाँ ठीक है यार, भले ही आप नहीं हो, एक कॉल आ जाता है ना, वो आपको, क्योंकि आप दूर रह रहे हो, आपको एक वो मोटिवेशन मिल जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो मेरे को आज भी याद है कि वो उस कॉल से कितना मैं खुश हुआ था, वो कॉल रिसीव करके।
राइट।
पेपर का जो लेवल होता है वो अच्छा जाता है। आप जब दूसरी सिटी में होते हो तो आपको एक लोनलीनेस लगती है कि यहाँ तो कोई नहीं है वो, वो करने के लिए, लेकिन एक वो कॉल, एक वो चीज़, वो पर्सनल टच आपको दे देती है।
अच्छा, तो थोड़ा सा मैं इस चीज़ को और डिटेल में लेके जाऊंगा कि जब क्या होता है कि हम लोग दूसरी सिटीज़ में जाते हैं तो हम लोग का स्कूल फ्रेंड्स, हम लोग का जो एक ग्रुप होता है वो सब छूट जाता है, आपको नए सिरे से नए फ्रेंड्स बनाने पड़ते हैं।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
आपका घर वालों से भी एक बार दिन में बात हो पाती है या दो बार बात हो पाती है, तो उनको भी आप हर चीज़ बता नहीं सकते कि मम्मी आज बुखार आ गया, मम्मी आज खाने में सही चीज़ नहीं बनी है, मेरे को मूली नहीं पसंद है, मेरे को लौकी नहीं पसंद है।
करेक्ट। हाँ।
तो उन सब चीज़ों के साथ साथ एक जो इमोशनल प्रेशर होता है या फिर मेंटल प्रेशर होता है सीए का कोर्स या कोई भी प्रोफेशनल कोर्स करते समय, वो कैसे टैकल किया आपने?
अम, पहले तो यार एक अपना माइंडसेट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म
एक पॉजिटिव माइंडसेट हमेशा रखना होता है कि यार ठीक है, लाइफ में कुछ भी हो, ठीक है तुम कर लोगे, you can do it, and ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो इम्पॉसिबल है।
हम्म हम्म
तो हमारे पास खाने का कुछ नहीं, मतलब नहीं था सिस्टम, तो हम लोग बाहर जाके देखते थे खाने पीने का। एंड फिर स्टार्टिंग में तो यार अब आप रोज़ बाहर नहीं खा सकते क्योंकि वो भी बजट के बाहर हो जाता है।
हम्म
तो आप जगह ढूंढते हो जहाँ पे सही खाना मिल जाए, जब खाना सही मिलता है फिर आगे जाके टेस्ट सही नहीं होता, तो you have to compromise somewhere.
हम्म Right.
ठीक है, एंड ठीक है compromise, you have to compromise if you are going out. ठीक है, आप अपने लग्जरी जोन से जा रहे हो, जो मम्मी का खाना जो मिल रहा है आपको गरम गरम, वो नहीं मिलेगा।
हम्म
ठीक है, थोड़ा जो पैसे जेब घर में रहते थे, पापा हैं तो दे देते, कोई खर्चा नहीं है। अब आपको रेंट पे करना है, you have to pay take out for travelling and सब कुछ देखना है।
हम्म
ठीक है, कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। And it's not only about compromise, ठीक है, आप इंजॉय भी बहुत करते हो। ठीक है, you when you go out you have all the freedom you can get.
हम्म हम्म
ठीक है, एज एन तुम अब you are not a child, you are now an adult. अब तुम अपने डिसीजन तुम ले सकते हो, you have this freedom, you back Your home हमारे पास नहीं थी, एंड उस फ्रीडम से ना काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है।
राइट। hmm तो उस फ्रीडम से कभी कभी ऐसा भी होता है ना कि लोग भटक जाते हैं, तो आपके साथ कभी ऐसा फील हुआ आपको कि आप भी थोड़ा सा बीच में भटके या फिर आप अच्छे बच्चे थे और आप सीधे सीधे चलते रहे?
यार भटकते हैं, सब भटकते हैं, ठीक है, लेकिन अपना दिमाग में ना एक माइंडसेट रहता है कि यार कर, जाना कहाँ है, बस वो दिमाग में रखो।
राइट। हम्म हम्म
बाकी देखो एंजॉय करने को तो कोई नहीं मना करेगा, एंजॉय तो मैंने पूरी लाइफ करी ही है और मैं तो अभी भी करता हूँ, ठीक है, लेकिन बस एक जो फोकस है ना एट the end game आपको जहाँ पहुँचना है वो बस याद रखो, बाकी आप कहाँ से घूम फिर के जा रहे हो कोई मतलब नहीं।
हम्म हम्म।
आप
ओके। सो सूरज का मैं जब से उसको छोटे पर से जानता हूँ तो मैंने एक चीज़ देखी है, ये बहुत चिल्ड बंदा है। तो हम लोग का ग्रुप जितने लोग सीए कर रहे थे वो हमेशा परेशान रहते थे कि अरे यार ये ग्रुप नहीं हुआ, वो ग्रुप नहीं हुआ। इसका हमेशा रहता था यार हो जाएगा, कर लूंगा। And he is the second person of our group जिसने सबसे पहले सीए निकाला है। सो uh, इस uh, मतलब चिल्ड एटीट्यूड का सीक्रेट क्या है? मतलब आप इतना रिलैक्स कैसे रहते हो हर चीज के बारे में?
अम, आप जो चीज़ दिमाग में रखते हो ना वो वही चीज़ होती भी है।
हम्म
तो अपने दिमाग में रखो ना कि पेपर क्लियर हो जाएगा, कोई लोड नहीं है, बस ठीक है।
हम्म राइट।
तो फोकस मतलब इतना आपको वो ही नहीं करना है। आप रात को सो रहे हो तो आपको ये नहीं सोचना कि यार पेपर मेरा क्लियर होगा नहीं होगा, अपना कुछ और सोचो, ठीक है, क्या सोच रहे हो वो मैटर करता है, ठीक है।
हम्म हम्म
अगर तुम इतना ही सोचते रहोगे पेपर क्लियर होगा नहीं होगा, तो वो सोचने से तो नहीं हो जाएगा, ठीक है।
राइट राइट।
अपना गोल सेट करो, प्लान सेट करो कि क्या करना है, क्या अचीव करना है, उस पर वर्क करो एंड बाकी टाइम अपना खुश रहो।
ओके। फिर आता है बारी आर्टिकलशिप की। आर्टिकलशिप एक सीए स्टूडेंट की लाइफ का I would say कि कोर होता है, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज होता है। उसमें आपको चूज करना होता है आपको कहाँ काम करना है, किसके अंडर में काम करना है। This can either break your life और make your life. So articleship के बारे में आप सबसे पहले मुझे ये बताइए कि कौन सी फर्म में काम करना था, कहाँ पे काम करना था, या कब आर्टिकलशिप शुरू करनी थी। क्योंकि कभी कभी क्या होता है बच्चों के साथ दिक्कत होती है कि अगर उनका ग्रेजुएशन चल रहा है और उनके कॉलेज के टाइम क्लैश कर रहे हैं तो they can not start their articleship. So इन सब के बारे में आप अपना एक्सपीरियंस बताइए कि आपका कैसा रहा।
अ, मेरा आई पी सी के पेपर तो कॉलेज के टाइम पे ही क्लियर हो गए थे, लेकिन अब कॉलेज के साथ मेरा सिक्स मंथ्स बचे हुए थे कॉलेज के।
हम्म
तो अब ये था कि यार आप कॉलेज को आपको वहाँ से परमिशन लेनी होती है कि आप देंगे, तो कई लोगों से बात हुई तो कई लोगों ने कहा परमिशन नहीं देंगे।
हम्म हम्म।
अब फिर मैंने कहा ठीक है सिक्स मंथ ही है, अपना कॉलेज लाइफ भी अब ज्वाइन किया है तो प्रॉपर कॉलेज भी एक बार जाके एंजॉय करते हैं कि क्या है, how things are.
अच्छा, कॉलेज लाइफ की क्या इंपॉर्टेंस रही है? मतलब जैसे कि आपने कहा कि आपने एक पहला ब्रेक लिया था सीए एग्जाम से, अ, जब आप मतलब जस्ट दिल्ली शिफ्ट हुए थे इन इनिशियल ईयर्स, फिर उसके बाद आपने लास्ट में आर्टिकलशिप से पहले एक और ब्रेक लिया, I would say a semester और टू, जिससे आपने मतलब थोड़ा सा आर्टिकलशिप ताकि लीगली सही तरीके से स्टार्ट हो, तो उसके लिए आपने ब्रेक लिया।
Hmm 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 हाँ। हम्म।
तो मीनवाइल जो कॉलेज लाइफ थी आपकी, उसने आपकी पर्सनैलिटी, आपकी ग्रूमिंग में क्या रोल प्ले किया?
अम, पहला जैसे मैं बताया आपने, जब कॉलेज ना आप अपनी सिटी से बाहर जाते हो तो वो काफ़ी चेंज हो जाता है, क्योंकि आप अपने डिसीजन इंडिपेंडेंट हो जाते हो, अपने आप सब चीज़ें इंडिपेंडेंट करने लग जाते हो, तो वो एक चीज़ होती है। एंड कॉलेज से कैसे बेनिफिट हुआ? कॉलेज से आपको बेनिफिट नेटवर्किंग के थ्रू होता है कि आप कितने लोगों से मिलते हो कॉलेज में, कॉलेजेस में, वो काफ़ी हेल्प करता है।
हम्म
तो मैं ऐसा बोलूँगा कि देख, कॉलेज कुछ नहीं करेगा आपके लिए, कोई भी आप कॉलेज ज्वाइन करो कुछ भी उतना नहीं डिफर करेगा।
हम्म
It's the people जो अफेक्ट करते हैं, because हम लोग क्या हैं, we are the mean of the majority.
हम्म हम्म
ठीक है, अब जैसे अराउंड पीपल हैं वैसे ही आप बन जाओगे। ठीक है, तो अब ड्यू में क्या था कि हाँ तो ये जो बच्चे आ रहे हैं वो अच्छे आ रहे हैं, तो आप उनके साथ हो तो उनका जो गोल है आपका भी वही गोल बन जाता है, आपका भी वो माइंडसेट डेवलप हो जाता है।
हम्म हम्म
तो I had plan for to after college कि मैं बिग फोर ही ज्वाइन करूँगा, but due to some personal issues मेरे को वापस फैमिली इधर लखनऊ आना पड़ा।
ओके।
ओके, तो फिर I tried, फिर जो लखनऊ की बेस्ट फर्म है मैंने वहीं ज्वाइन करा, तो वन ऑफ the best.
हम्म
तो एक साल यहाँ पे वर्क करा एंड घर में ऐसे इश्यूज थे नहीं, एंड जो मेरे को चाहिए था वो यहाँ से मेरे को मिल नहीं रहा था।
हम्म हम्म
I want to work in different domain, तो I shifted, move back to Delhi and started with other firm.
हम्म okay. Okay, so जैसे कि हम लोग देखते हैं ना कि इनिशियल ईयर्स में अगर आपकी एक अच्छी आर्टिकलशिप हो जाए तो बहुत सही रहता है, बट uh, अगर फॉर एनी रीजन आपको ट्रांसफर लेना पड़े just because you are not getting the right work और या फॉर सम पर्सनल रीजंस, तो जब आप एक नई फर्म में ट्रांसफर लेते हैं तो थोड़ा क्या दिक्कत होती है कि मतलब ट्रांसफर प्रोसीजर जो होता है उसमें कोई दिक्कत होती है या ऐसा कुछ होता है?
Hmm ये ट्रांसफर मुझे केस टू केस डिपेंड करता है, जो भी मेरे दोस्तों के साथ रहा है या मेरे साथ रहा।
हम्म।
मेरे साथ तो ऐसा कोई इशू नहीं आया, मेरे दोनों ही फर्म्स बहुत सही थे इन इश्यूज़ में, कोई किसी भी पार्टनर ने कोई इशू नहीं किया।
ओके। हाँ, तो सूरज, आपका आर्टिकलशिप एक्सपीरियंस कैसा रहा, लखनऊ में कैसा रहा, फिर जब आप दिल्ली चले गए वहां पे कैसा रहा?
हम्म, लखनऊ में आप जब ज्वाइन करोगे ना, एक तो आपको गवर्नमेंट ऑडिट अच्छे खासे मिल जाएंगे, ठीक है, यू आपको अलग अलग डोमेन में गवर्नमेंट ऑडिट मिल जाएंगे, electricity board, education department, in areas में। मैं ना दिल्ली गया अपना देखने के लिए what are the other domains in a C A, कि आपको ऑडिट एंड इन एरियाज से फाइनेंस साइड में आपको क्या मिल सकता है।
हम्म हम्म।
ठीक है, तो मेरा मन था वैल्यूएशन साइड में देखने का, and I work with this firm. वहाँ पे वैल्यूएशन का वर्क था, तो I learn about this. And वहाँ पे दूसरे काम भी रहते थे, जैसे आपका स्टैट्यूटरी फाइलिंग हो गया, आर ओ सी का एरियाज हो गए, ठीक है, अकाउंटिंग, अदर स्टफ्स।
अच्छा, वैल्यूएशन अगर आप मतलब जो जूनियर्स हमारे जिनको ज़्यादा नहीं पता है, वैल्यूएशन के बारे में आप थोड़ा सा अगर बताना चाहें कि वैल्यूएशन मतलब क्या, कि उसमें क्या होता है?
हम्म um, आपका उसमें कंपनी की हम लोग वैल्यूएशन निकालते हैं अदर डिफरेंट वे से, लाइक आपका डिस्काउंटेड कैश फ्लो मेथड से, जैसे हम लोगों ने फाइनेंशियल उसमें पढ़ रखा है एफ एम में, तो डिस्काउंट वैल्यूएशन होता है। लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ना, जो वैक का रेट निकालना होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि हर कंपनी के लिए ना वो रेट अलग होता है, ठीक है।
हम्म
जो रिस्क फ्री इंटरेस्ट है वो तो आपको मिल जाएगा, वो तो आप सरकार निकाल लोगे, लेकिन जो रिस्क प्रीमियम होता है वो एक is an more of एक आर्ट है कि जो आपको कैलकुलेट करनी पड़ती है।
हम्म हम्म
आपको रिस्क प्रीमियम देखना पड़ता है कि रिस्क प्रीमियम आप क्या सेट करोगे, क्योंकि जो रिस्क प्रीमियम है ना उससे कंपनी की वैल्यूएशन इतनी ज़्यादा मूव हो जाती है। और फाइनेंस एफ एम में हम लोग को वही चीज़ नहीं सिखाई जाती कि रिस्क प्रीमियम कैसे निकालते हैं।
सो बेसिकली जो होता क्या है कि हम लोग के जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें आपको डेटा दिया होता है, यहाँ पे आपको डेटा बनाना है।
हम्म हाँ, आपको यहाँ पे सेट करना है। बाकी देखो वो तो कैलकुलेट आप कर लोगे, आपको रिस्क प्रीमियम दे दिया, ये दे दिया, आप डिस्काउंट करके वैल्यू निकाल के ले आओ, वो is okay, वो कोई भी कर सकता है।
हम्म।
लेकिन जो रिस्क प्रीमियम आपको वो कैलकुलेट करना है कंपनी का देके, कंपनी कौन से सेक्टर में है, कैसा वो बाकी कॉम्पिटिटर कैसे हैं, तो वो कैलकुलेट करना थोड़ा ट्रिकी होता है।
ओके। हाँ, तो अ, सूरज, आप कोई मुझे अपना फनी एक्सपीरियंस बताइए Articleship का।
हम्म Articleship का मेरा फनी एक्सपीरियंस लखनऊ ही था, गवर्नमेंट ऑडिट पे गया था। तो मैंने उनसे बात हुई कि इस तारीख को मैं आ रहा हूँ ऑडिट पे, और टाइम भी बता दिया था कि मैं मॉर्निंग में आऊँगा अपना, इस टाइम पे इतने बजे आऊँगा। मैं वहाँ पे गया, कोई बैठा ही नहीं है, पूरा बस खाली वॉच गार्ड बैठा हुआ है।
मतलब गवर्नमेंट ऑफिस खाली है।
तो मैंने कहा भैया ये अकाउंट्स डिपार्टमेंट का है, तो उसने कहा इधर है। गए, पूरा खाली पड़ा हुआ है, पूरा ऑफिस हम ढूंढ रहे हैं भैया कोई तो हो जो बता दे, गलत जगह तो नहीं बैठ गए जाके हम।
हम्म <laughs> हम्म
<laughs> तो फिर वहाँ पे एक बंदा मिला मेरे को, तो उसने कहा भैया देखो अकाउंट डिपार्टमेंट वो है, वो उनको कॉल कर दिया है, वो आ रहे हैं। तो फिर मैंने भी कॉल करके पूछा, मैंने कहा अभी तक से आए क्यों नहीं, जब बात आपसे ये हो रखी थी।
हम्म।
और फिर होता है ना, एक तो आप ऑडिट करने जा रहे हो, ठीक है, तो फिर आपके अंदर एक थोड़ा ना वो आ जाता है कि यार मैं ऑडिट करने जा रहा हूँ, ऑडिटर हूँ मैं, मेरे को कैसे वेट करा दिया इसने।
ऑडिटर हूँ मैं। हम्म, राइट राइट।
<laughs> तो अब वहाँ पे गए तो अब उन्होंने जो है वेट कराया। तो फिर जब कोई वेट आपसे टाइम सेट हो रखा है, नॉर्मल भी, भी किसी से टाइम सेट हो रखा है, वो लेट आता है, तो फिर स्टार्टिंग तो ख़राब हो ही जाती है, ठीक है।
हम्म। सही नहीं लगता। हम्म हम्म।
अब वहाँ गए, वेट करा, ठीक है, वेट किया वेट किया, तो वो बंदा जो है इतना इंटरेस्ट नहीं दे रहा था, ठीक है। अब जब पेपर मांगने स्टार्ट करे कि ये ये डॉक्यूमेंट चाहिए, ये डॉक्यूमेंट चाहिए, डॉक्यूमेंट के पूरे उन्होंने सॉरी पहले तो उन्होंने मना ही कर दिया कि डॉक्यूमेंट्स नहीं, ऑडिट करने को ही मना कर दिया कि आज तो हम ऑडिट नहीं करा रहे, आज आप आ, आ, आज हम ऑडिट नहीं कराएंगे, मेरे डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं है, मेरे डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं है, आप इस बगल वाले फर्म में देख लो, यहाँ पे आपका भी ऑडिट यहाँ पे भी लगा हुआ है ना आपका ऑडिट, आप वहाँ पे बात कर लो।
कि डॉक्यूमेंट्स नहीं देंगे। अच्छा, ऑडिटर बैठा हुआ है, आज हम ऑडिट नहीं कराएंगे। ये होता है गवर्नमेंट जॉब का फायदा। हम्म। ओके। हम्म
तो अब उनसे तो बात ही नहीं हुई थी कि यहाँ पे ऑडिट होगा, तो वैसे उनसे ही पूछ लिया, मैंने कहा ऑडिट होगा आज करा पाएंगे हम? तो भैया जो है दो दिन वहाँ बनारस गए हुए हैं, वहाँ से आएंगे, उसके बाद तीसरा कोई और ऑडिट लगा हुआ है हमारा, वो हम करेंगे।
हम्म।
फिर उसके बाद तो उन्होंने भी कहानी बना दी कि एक हफ्ता लग जाएगा। अब हाँ,
नवाबों के शहर में ऑडिट भी नवाबों की तरह होता है कि आराम से करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर जब अगले दिन जब जब उन्होंने बोला कि अब एक हफ्ते बाद आना, डॉक्यूमेंट सब कंप्लीट हो जाएंगे, एक तो पहले उनको था कि चल नहीं बोलना था, बुला लिया। फिर एक हफ्ते बाद गए कि क्या सीन है।
हम्म हम्म हम्म। एक हफ्ता लग गया।
हाँ, वो ये डॉक्यूमेंट्स उन्होंने कहा कि एक हफ्ते बाद अब है ना, तो फिर आराम से ही गए।
ओके। हम्म
फिर हमने कहा एक हफ्ते बाद जाएंगे ऑडिट करने, ठीक है। फिर प्रिंसिपल से भी बात हो गई थी कि अभी तो एक हफ्ता लग जाएगा उनको डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करने में, तो एक हफ्ते बाद जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
फिर एक हफ्ते बाद गए, तो पता ही था अब सुबह नहीं जाना है, <laughs> दोपहर को जाना है।
<laughs> खाना खा के जाना है।
<laughs> तो हाँ, तो अपना मस्त गए। तो फिर गए, स्टार्ट किया। एक तो फिर वो भी होता है ना कि वो अपना ही पकड़ के बैठे हुए हैं, अपना ही देख रहे हैं, मतलब ही नहीं ऑडिट चल रहा है, कुछ चल रहा है, ठीक है।
हम्म
फिर जब चेक करना स्टार्ट हुआ, ये इसमें ये कंप्लीट नहीं है, इसमें ये साइन नहीं है, ये ऐसे कैसे हो गया, आपने ऐसे कैसे कर दिया।
हम्म हम्म।
फिर अब वो बंदा परेशान हो गया। उसके <laughs> तब हाँ, तब जो है, तब बंदा जो है उसके हाथ पैर थोड़ा होने लगे, देख लीजिए आप अपनी तरफ से थोड़ा वो तो आप कर देंगे ना, थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट हो ही जाएगा, आप कर देख देख लेंगे ना, आप देख लेंगे ना।
तब ऑडिटर की असली पावर दिखी कि हाँ, कि ऑडिट सीरियसली होता है। हम्म हम्म
तो मैंने कहा हम देखते हैं। फिर अब ये था कि अब झुकना नहीं है, क्योंकि एक तो बंदे ने वेट करा दिया बेफालतू, आपको बिठाया दो तीन दिन, आपको वहाँ आप गए, एक वो रिलेशनशिप खराब हो गई, आपने
हम्म हम्म हम्म। हाँ, तो यहाँ पे यहाँ पे जैसे जाकिर खान कहते हैं कि अब दिखानी है शक्ति, पिघलना नहीं है, चाहे कितना भी कुछ बोल दे कोई।
पिघलना नहीं है। तो अब वो तो भैया वो तो चल रहा था, कहता आप चलिए हम अच्छे खाने पहले खाना खिलाते हैं, खाना खाने खा के आते हैं, ऑडिट तो होता ही रहता है, ऑडिट का क्या है, ऑडिट चलता ही रहेगा, काम चलता ही रहेगा, चलिए अच्छी जगह चलते हैं।
<laughs> हम्म
मैंने कहा नहीं, अभी तो पूरा काम खत्म करना है, <laughs> अब तो हर चीज़ निकल- निकालनी है मेरे को।
हम्म हम्म
तो कैश बुक हर चीज़ मैच करा रहे हैं आपस में, ये मैच नहीं हो रहा, ये वाला चलो वॉचर देखा तो उसमें ये नहीं है, इसमें ये कंप्लीट नहीं है, इसमें इसके सिग्नेचर होने चाहिए थे ए ई के, जो इंजीनियर है, जूनियर इंजीनियर है, जे ई के इंजीनियर होने चाहिए थे, साइन होने चाहिए थे, जूनियर साइन नहीं करा उन्होंने।
हम्म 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 हम्म।
एक साथ जहाँ पे जूनियर इंजीनियर ने जो लेबर को साइन करना होता है बिल में, वहाँ पे जूनियर इंजीनियर ने अपना ही साइन मार दिया।
अच्छा।
तो हाँ, तो वो उनका ही पैसा वो ले लिया लेबर का।
हम्म।
तो मैंने कहा आपने अप्रूव कैसे कर दिया, तब वो बंदा परेशान हो गया। तब भैया कह रहा है आप देख लीजिए, छोड़ दीजिए इसको, बहुत बहुत देख लिया, चलिए खाना खाने चलते हैं, ऑडिट खत्म करिए। <laughs> तो मैंने कहा यार ऐसे थोड़ी ना ऑडिट खत्म हो जाता है, अभी तो मैं स्टार्ट हुआ है। तो कह रहे नहीं भैया अब तो ऑडिट खत्म करना पड़ेगा, इतना तो आपने निकाल ही दिया है, अब क्या करेंगे, अब कितना आप खरोच लेंगे, जितना खरोचते रहोगे अब निकलता ही रहेगा कुछ ना कुछ, आप छोड़ दो ऑडिट।
हाँ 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 हाँ।
तो फिर तो वो आगे डॉक्यूमेंट मांग रहा था, कहते भाई ये डॉक्यूमेंट ही नहीं है, <laughs> मना ही कर दिया है ही नहीं।
डॉक्यूमेंट ही नहीं है, काम ही खत्म, अब तो डॉक्यूमेंट्स है ही नहीं।
अब आप क्या, आप सीधा तो बस यही लिखोगे ना कि नहीं है, अब आप गलतियां नहीं निकाल पाओगे।
हम्म।
बात बात करिए।
तो बेसिकली होता क्या है, जब गवर्नमेंट ऑडिट में आप जाओ ना, तो पहले तो आपको कोई नहीं पूछेगा, हो सकता है, पर जहां आपने अपनी नॉलेज, अपना एक्सपर्टाइज शो किया, तो फिर इज्जत होने लगती है ऑडिटर्स की।
हाँ वो है, जब वो आपको, या जब आपके ना उधर से कुछ आप उनका, हाँ पहले तो स्टार्टिंग में आपको सीरियसली नहीं लेंगे, आपको कोई भी कंसिडर नहीं करता, लेकिन हाँ जब आप ठीक है दिखा देते हो कि हाँ ठीक है इसको नॉलेज है, मेरे को नॉलेज है, और उनकी रिपोर्ट्स में काफ़ी नेगेटिव कमेंट्स चले जाएंगे अगर ये सही से उन्होंने एड्रेस नहीं किया इसको, तब वो लोग फिर आपको देखते हैं।
बच्चा समझते हैं हम लोग को तो पहले तो। हम्म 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 right. Okay, so coming to my next question, अब Articleship जैसी चल रही होती है उसके बाद सबसे टफ फेज आता है हम लोग की लाइफ में, वो होता है सीए फाइनल के एग्जाम्स।
हम्म
और सीए फाइनल के एग्जाम्स में लगते हैं भैया अटेम्प्ट। भाई कुछ लोग होते हैं जो रैंकर्स होते हैं, एक बार में निकाल लेते हैं, भाई मैं तो हूँ अटेम्प्ट्स वाला। अ,
देखो यार I P C C भी अब जस्ट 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 पास हो रहे हैं कि यार सिक्सटी आए थे तो मुझे भी लगा यार इसमें अटेम्प्ट लग जाएंगे, अटेम्प्ट लगेंगे, काफ़ी अटेम्प्ट लग जाएंगे।
हम्म
तो लेकिन वो तो था कि यार पहले अटेम्प्ट में ही क्लियर करना है, तो मोटिव तो यही था। लेकिन जब वो उसमें भी तैयारी करी, पहले सोचा था कि दोनों ग्रुप देंगे, लेकिन प्रिपरेशन इतनी नहीं हुई तो फिर ग्रुप वन नहीं दिया, लेकिन वो नहीं निकला।
हम्म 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 ओके।
और उस टाइम पे कोविड भी आ गया था, तो कोविड के चक्कर में एक मंथ मेरी तबीयत मतलब पूरा दो तीन मंथ मेरे ख़राब हो गए थे, तो उसमें पढ़ाई नहीं हो पाई थी।
हम्म।
फिर अगला अटेम्प्ट देना था, तो उसमें एक हफ्ते पहले, एक हफ्ते पहले क्या चार दिन पहले मेरे भाई की शादी,
अच्छा, अटेम्प्ट के चार दिन पहले शादी अटेंड करनी है, वो भी अपने सगे भाई की।
और सगे सगे भाई की पेपर दिया, तो उस अटेम्प्ट में भी दोनों ग्रुप दिए मैंने। <clears throat> लेकिन बाय चांस पाँच पाँच या पाँच मार्क्स से मेरे, दस मार्क्स से दोनों ही ग्रुप दस दस मार्क्स से मेरे लटक गए।
हम्म हम्म हम्म। उस बार शायद शोभित पास हो गया था।
फिर हाँ, क्योंकि देखो आप जिसके साथ आप वो रखते हैं ना दिन भर जिससे बात करते हो आप, वो बन गया है सीए।
हम्म हम्म।
अब आप बात करोगे as a failure point of view से, और वो एक सक्सेस मतलब वो रहता है कि वो एक स्टैंड, वो स्टैंड एक अलग खड़ा हो जाता है, ठीक है, वो अब अलग लेवल पे चला गया, मैं अभी नीचे ही हूँ, मैं यहाँ पर हूँ, वो यहाँ पर पहुँच गया।
हाँ। हम्म। वो थ्री इडियट्स वाला। हम्म
तो अब फिर तब ना वो अंदर से एक फील आता है यार अब तो यार अब तो निकालना ही निकालना है।
हम्म
फिर वो भी तब फिर पढ़ाई, और बात ये थी कि देखो दो अटेम्प्ट में निकल गए थे, दूसरा अटेम्प्ट भी हो गया था।
हम्म
तो अब जब तीसरा अटेम्प्ट मैं दे रहा था ना, एक तो डीमोरलिंग इफेक्ट हो जाता है, क्योंकि आपको पहला अटेम्प्ट में मतलब ठीक है कि फेल हो गए, ठीक है कुछ नहीं तैयारी करी, सेकंड अटेम्प्ट में पूरा आप करके गए तब भी आप फेल हो गए, तो फिर एक दिमाग में ये चीज़ आ जाती है यार अब तीसरी बार मैं अलग ऐसा क्या कर दूं कि जो मैं पास हो जाऊं, अटेम्प्ट लग जाते हैं।
हम्म हम्म। और एक चीज और है, जैसे थ्री इडियट्स में नहीं होता था कि खुद फेल हो जाओ कोई दिक्कत नहीं है, दोस्त पास हो गया तो और दिक्कत हो जाती है, तो फिर लगता है भाई मैं कैसे फेल हो गया, राइट।
हाँ, तब ये तब ये दर्द आता है यार। देखो जब वो फेल हुआ ना, मैं फेल हुआ, साथ में फेल हुआ, तब बिल्कुल ऐसा दर्द नहीं हुआ, ठीक है <laughs> ठीक है, हंसी मजाक में ही निकल गया कि।
पता नहीं लगा कि फेल हुए हैं। हाँ।
और इवन मेरे को याद भी है, तो जब मैं पेपर मेरा दे के आया था तो मेरा पेपर बहुत ज़्यादा बर्बाद ख़राब हो गया था, बहुत ज़्यादा। और एग्ज़ाम के टाइम पे तो मैं तो नर्वस काफ़ी ज़्यादा हो गया था, मेरे हाथ कांपने लग गए थे।
हम्म हम्म
लेकिन जब बाहर निकला एग्जाम हॉल में तो दोस्त का भी हाल वही था, <laughs> दोनों मेरा भी हाल वही था, तो दोनों हंसते हंसते बाइक में आ रहे, बाइक लग गए दोनों जो है अगली बार देंगे अपना, मस्त हंसते हंसते आए।
<laughs> हम्म
फिर उसके बाद अब भाई की भी शादी छुटी गई थी, मैंने कहा यार अटेंड भी बर्बाद किया, शादी भी नहीं अटेंड कर पाए, फिर तो काफ़ी लगा। तो फिर अब और कुछ ऐसे एडवर्सरीज भी नहीं आई, बाय गॉड भगवान की भी सही रहा।
हम्म।
तो उस टाइम मेरे दोनों ही ग्रुप फिर साथ में क्लियर हो गए।
अरे गजब।
फिर वो फीलिंग ही अलग होती है जब आप जब ना एक साथ एक साथ हाँ एक साथ आप जो दो, और आप मेरे को तो यकीन ही नहीं हुआ पहले तो, मतलब I was not expecting कि दोनों ग्रुप वो all those group will clear at a simultaneously.
आप अकाउंटेंट से चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए।
तो मुझे लगा ठीक है, one group group one will be cleared and I will be see set back in group two, but by God grace all the दोनों ग्रुप क्लियर हो गए and I was at the top of the world.
हम्म hmm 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 दोनों हो गए।
Like वहाँ पे तो मैं मतलब भाई भी था साथ में, साथ में ही देखा था भाई के साथ, तो हम लोग दोनों नाच रहे हैं, ऐसे उछल रहे हैं, वो भी उछल रहा है।
हम्म लाइक हम्म हम्म
देख तो ये ना ये एक अलग है यार, आपका ना एक आपकी खुशी नहीं होती है, आपकी पूरी फैमिली पूरी फैमिली का एक, एक तो आप अकेले सपोर्ट भी, आप अकेले हार जाओगे, पूरी फैमिली का एक सपोर्ट रहता है कि ठीक है, तो वो पूरी फैमिली ही इंजॉय करती है।
पूरी फैमिली लेके चलती है। हम्म
हम्म
उसके बाद हम लोग की लाइफ में एक और फेज आता है जिसको हम लोग बोलते हैं कैंपस प्लेसमेंट।
हम्म
आई सी ए आई जो है हमारा कैंपस प्लेसमेंट कंडक्ट कराता है, तो उसकी प्रिपरेशन कैसे होती है, उसमें आपने क्या देखा, कौन सी कंपनी में जाना है, किसमें नहीं जाना है, इन सब के बारे में आपने कैसे रिसर्च करी, क्या प्रिपरेशन थी, वो बताइए प्लीज।
अम, देखो सबसे मेन जो इशू रहता है आपका कैंपस प्लेसमेंट में, आपका देखो जो कंपनीज होती हैं वो आपको डिस्टिंग्विश करती हैं आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स पे। अगर कैंपस प्लेसमेंट हो रहा है तो आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स पे ही आपको डिस्टिंग्विश किया जाता है, ठीक है।
हम्म अच्छा, ये मैटर करता है उस टाइम पे।
हाँ, दिस ये नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स आपका सबसे ज़्यादा मैटर करता है आपका उसमें, क्योंकि वो ऐसे ही कंपनी क्राइटेरिया बनाती है, जो पहले अटेम्प्ट वाले होते हैं, जो प्रीमियम कंपनीज होती हैं वो उनको उठा लेती हैं, फिर उसके बाद सेकंड अटैम्प्ट, थर्ड अटैम्प्ट, ऐसे अटैम्प्ट वाइज चलता रहता है, ठीक है।
हम्म
अब क्या हुआ, मैंने ग्रुप वन जब पहली बार दिया तो मैंने बहुत ग्रुप दिए, तब नहीं निकला।
हम्म
सेकंड अटेम्प्ट दिया, बहुत ग्रुप नहीं निकला, थर्ड अटेम्प्ट में क्लियर हो गया।
हम्म
लेकिन जब आप एंटर करते हैं ना तो वहाँ पे पूछता है आपका ग्रुप वन कितनी बार क्लियर हुआ, कितने अटेम्प्ट में क्लियर हुआ, तो वो मेरा तीसरे अटेम्प्ट में क्लियर हुआ।
अच्छा, ओके।
ग्रुप टू कितने अटेम्प्ट में क्लियर हुआ, तीसरे अटेम्प्ट में क्लियर हुआ। तो वो टोटल आपको वो टोटल आपको ऐसे छः कंसिडर कर लेता है।
वो टोटल आ गया छः। अच्छा।
फिर आपको ना उस टाइम पे फिर कंपनी आती नहीं है, कोविड का टाइम था, at that time was Covid एक तो प्रेवलेंट था, और कंपनी जो बहुत लिमिटेड आ रही थी, तो आपको इतनी कंपनी फिर सिलेक्ट ही नहीं करती।
हम्म
तो अब मेरे पास था कि यार देख, क्योंकि कैंपस में मेरा ये ऐसे ये अटेम्प्ट का ये इशू आ गया, तो यहाँ से तो मेरा होना नहीं, तो मेरा दिमाग में था कि अब मेरे को ऑफ कैंपस ही मेरे को मिलेगा, क्योंकि हम्म
अच्छा, तो सॉरी मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको। अब एक चीज बहुत सारे सीए स्टूडेंट्स को लगती है कि अगर आपका कैंपस में नहीं हुआ तो आपका क्या होगा, आपको लगता है आपकी दुनिया ही खत्म हो गई, पर ऐसा नहीं है। मैं सूरज की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि कैंपस में अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलने के बाद उसने क्या किया और फिर उसको कहाँ पे प्लेसमेंट मिला।
अब मैं तो ऑफ कैंपस अपना स्टार्ट कर दिया था देखना, ठीक है। मैं लाइक और इतना वहाँ से अच्छा रिस्पॉन्स नहीं, तो मैंने I was thinking कि मैं चल प्रैक्टिस स्टार्ट करेगा अपनी, वैसे भी प्रैक्टिस में मेरा थोड़ा मन था कि अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करूँगा।
हम्म हम्म
तो I was working on it and I was seeing कि यार वर्क फ्रॉम होम मिल जाए, एंड जहाँ पे तो वर्क फ्रॉम होम मेरे को चाहिए, एंड दूसरा कि जहाँ पे मेरे को हाफ डे वर्क करना पड़े and half of the other time, हाँ पार्ट टाइम मेरे को वर्क करना पड़े, and other time I would be able to invest on myself, ताकि एक आपका फर्म चलाने के लिए जो रिकरिंग खर्चे हैं वो आपके मीट हो जाएं।
Part time. हम्म हम्म
<clears throat> And आप जो है अपना जो है एक अपना बेस सेट कर लो।
हम्म।
तो तब तक तो ये हो गया था। फिर ऑफ कैंपस में भी मेरे, फिर ऑफ कैंपस जब मैं देखना स्टार्ट करा तो कई सारी कंपनी से रिस्पॉन्स अच्छे आए थे उस टाइम पे, एंड मेरा कई जगह हो गया था।
हम्म।
तो जब कैंपस प्लेसमेंट स्टार्ट हुए तो one of the big fours में I got selected, ठीक है, एंड ऑडिटिंग प्रोफाइल थी।
okay.
तो but you have to respond within that day only कि वेदर you want to, हाँ आपको उसी दिन रिस्पॉन्स करना है whether you have to join that company or not, because वहाँ पे जो एच आर होता है वो प्रेशर आप पे बना देता है, you have to do it right now.
अच्छा, उसी दिन रिस्पॉन्स करना होता है कि आपको जॉब ज्वाइन करनी है कि नहीं। हम्म।
तो I rejected that offer क्योंकि I was planning to go for practice now, I had set the mind.
अच्छा।
फिर मेरी एक जगह company, I was looking for the part time job and I got that offer also, और work from home facility, they were providing work from home facility and it was a part time job.
हम्म।
तो मेरा दिमाग में था कि यार प्रैक्टिस सेट करनी है, and I got this job कि आप वर्क फ्रॉम होम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, एंड it was good.
हम्म।
आपको पार्ट टाइम है, आपको अच्छा खासा डिसेंट सैलरी मिल रही है।
हम्म।
मेरे को अपनी प्रैक्टिस भी स्टार्ट करनी थी, I was getting enough money to start my own practice and at the same time I could see. अब क्या हुआ, on a random day I got a call from this big four for the F D D profile.
अच्छा, ये दूसरी बिग फोर से आपके पास कॉल आया।
हाँ, another big four for the F D D profile and
okay. F D D क्या होता है, अगर आप डिटेल में बताना चाहें?
हाँ, it's a financial due diligence.
Okay.
तो I had given this interview one two weeks back, but they haven't responded during that period and I think they haven't selected me.
Hmm.
But after two weeks they the H R called me, he said, she said, uh, we have selected you for this and there is a partner round of the last interview that has to be taken for you to be selected.
hmm.
Ten minutes before the inter- scheduled interview, I called my friend, यार uh, whether should I join, whether should I give the interview or not, like यार मेरे को तो join ही नहीं करना है, I have to go with practice.
hmm. Hmm.
तो if I do the interview हो जाएगा तो फिर I, मेरा माइंड चेंज हो जाएगा, माइंड डाइवर्ट हो जाएगा, it might be.
हम्म।
तो उसने कहा था give it a chance at least, अगर हो जाता है तो it's a good thing, otherwise जो तेरा चल रहा है तो वो चल ही रहा है।
हम्म।
तो ठीक है, तो उसमें पहले मैं सोचा, फिर मैंने इंटरव्यू दिया and I and on the interview the partner said ठीक है you are selected.
सूरज, मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि जैसे इंटरव्यूज के लिए क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अगर आप स्टूडेंट्स को बताना चाहें कि एक सीए फ्रेशर जब क्वालिफाई होता है तो जैसी जॉब प्रोफाइल्स के लिए जाता है तो क्या जनरली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनसे?
Um, अगर मैं कैटेगराइज करूँ तो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वन is about you, कि आप you tell about yourself, and तो दूसरा क्वेश्चन जो रहता है you it's about on your C V, आपने क्या सीवी में लिखा है, and third is technical.
Okay.
ठीक है, एंड यही गेम रहता है how much you tell about yourself. जब तुमसे देखो आप you can bifurcate your interview, half an hour interview into three parts. When you they ask about yourself, तो you introduce yourself, you give your introduction in five to seven minutes का इंट्रोडक्शन आपका रहता है, तो आपका फाइव सेवन मिनट्स में निकल गए, बाकी आपका टाइम बचा तो they pick the question from the C V first, तो वहाँ पे आपका रहता है।
okay.
तो you It depends upon you कि आप कैसे <clears throat> उनको प्रेजेंट कर रहे हो, कितना क्वेश्चन आपको कितना गेम वो लेके चलना है। देखो आप अगर ज़्यादा टाइम, अगर इनमें आपने कम टाइम दिया तो ज़्यादा टाइम आपका वो टेक्निकल क्वेश्चंस में जाएगा।
हम्म
तो अगर आपका टेक्निकल वीक रहता है तो मैं तो ये प्रेफर करता था कि ठीक है तुम्हें मेरे क्वेश्चन सीरीज में पूछना है तो उसमें पूछ लो।
हम्म
तो I take more time because interview का ना टाइम फोकस, इंटरव्यू का जो रहता है ना इंटरव्यूअर का लिमिटेड टाइम बैंडविड्थ रहता है।
राइट। अच्छा, वैसे जनरली जो हम लोग के पॉइंटर्स रहते हैं, एक कि आप अपने बारे में बताइए, दूसरा आपकी सीवी के बेसिस पे वो आपसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, और तीसरा they will ask questions about technical stuff, जैसे कि जो भी जॉब प्रोफाइल हुई, जैसे आप अकाउंट्स फाइनेंस में जा रहे हैं या अकाउंट्स मैनेजर के लिए जा रहे हैं, तो वो आपसे क्रेडिट लेजर और इन सब से रिलेटेड चीजें पूछेगा।
हम्म
बट let's say अगर हम थोड़ा और इसको डिटेल में लेके जाएं, आप एफ डी डी प्रोफाइल के लिए गए थे which is a part of M and A, तो उसके लिए क्या क्वेश्चंस पूछे गए स्पेसिफिकली?
ओके, एफ टी डी में आपसे ना क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि सी देख उनको नहीं, वो भी इतना नहीं आपसे एक्सपेक्ट करते हैं क्योंकि सी आप एज अ फ्रेशर हो तो उनको भी पता है कि you don't have this grip on those areas. तो वो जनरली एक केस स्टडी के बेसिस पे क्वेश्चंस आते हैं and they focus more on Ind A S one one five. I remember two and three questions all in, अगर टेक्निकल में अगर पूछें तो जो भी क्वेश्चंस आए थे वो अकाउंटिंग इंड ए एस ही आए थे मेरे पास। तो इंड ए एस एक सौ पंद्रह से अराउंड थ्री फोर क्वेश्चंस थे कि उसमें कि आपका कैसे होता है वेरिएबल एंड फिक्स्ड, उसमें कैसे बुक करेंगे in different different in different different scenarios how you are going to book this revenue.
Hmm right.
तो Ind A S एक सौ वन वन फाइव आपका मस्ट है, रेवेन्यू रिकॉग्निशन आपको बहुत सही होना चाहिए।
रेवेन्यू रिकॉग्निशन आपको पता होना चाहिए।
फिर they ask about case based questions, case study based questions. So like one question I remember they asked me about how you uh, this is a revenue of this company and how you will get the assurance whether the, this revenue is actual, not they have uh, हाँ ये fix नहीं है, fictitious नहीं है, how you will get this assurance.
Okay, Fictitious नहीं है। हम्म
तो uh, क्योंकि जनरली तो स्टार्टअप हो या कोई भी हो, कंपनी जनरली ओवर रिपोर्ट करेगी, हर जगह ज़्यादा ओवर रिपोर्टिंग के केसेस रहते हैं, तो how you will get this assurance.
राइट।
तो ये सब ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे।
तो आपका बिग फोर में एफ डी डी प्रोफाइल में हो गया।
या
So that is a big thing. F D D is a part of M and A, right?
hmm Correct.
Okay, so M and A के बारे में थोड़ा सा uh, बताइएगा कि एम एंड ए क्या होता है।
Uh, मेरा रोल is a, देखो मर्जर एंड एक्विजिशन है एम एंड ए।
हम्म
यहाँ पे मेरा पार्ट है यहाँ पे Financial Due Diligence करना, लाइक बिफोर इन्वेस्टिंग, देखो इन्वेस्टर को एक इन्वेस्ट करने से पहले तो he need an assurance जो ऑडिट्स में नहीं आता है, क्योंकि ऑडिट में they we focus on financials not on other aspects, like वहाँ पर उनका टेक रेट कितना है, what are their take rate, how much they are earning, उनका ग्रोथ रेट कंपनी का कैसे मूव कर रहा है।
hmm
तो for that the investors hire us कि आपको चेक करो कि we want to we want to buy this company और we want to merge with this company, whether we should offer, what would should offer, और क्या इनकी एक हमको ना we need assurance, and not assurance on the financial perspective but on the other like other K P Is, जो की परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स होते हैं कि उनकी ग्रोथ कहाँ से आ रही है।
हम्म Right right. hmm hmm okay.
तो they need assurance, they need report on that. तो it's a different role and it's more like, और मेरा मन भी स्टार्टिंग में था कि फाइनेंस थोड़ा एरिया में एक बार मेरे को देखना था।
हम्म
तो अब जब यहाँ पे एफ डी डी में स्टार्ट हुआ तो फिर I went eventually, फिर मैंने अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट नहीं करी, फिर I went for this F D D role.
okay. Job कैसी रही, आगे क्या आपका जॉब प्रोफाइल कैसा था, क्या काम करने को मिला वहां पे?
ओके, एक तो इसमें दो साइड के रोल रहते हैं। आपको कभी कभी जो जो इन्वेस्ट करने वाला होता है तो वही हायर कर लेता है कि they want to prepare a report ताकि they can give it to this investors, so and present them. And the other time is investor hires you to go and see for the firms कि how their growth revenue is moving, what are the areas where the revenue is having a jump, और what are the K P Is that are moving their revenues. ठीक है।
Okay okay. अच्छा, अगर हम लोग छोटा सा एग्जांपल लें कि मेरी दुकान है, ठीक है, तो अगर मुझे अपना एफ डी डी वालों से वैल्यूएशन कराना है या फिर दिखवाना है कि मेरी दुकान किसी और को बेचनी है, तो आप क्या देखोगे मेरी दुकान में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए?
हम्म हम्म ओके, हम लोग देखो एक तो इंश्योरेंस साइड से एक तो अपना लेते ही हैं जो वेदर आप जो रिपोर्ट कर रहे हो वो है कि नहीं, बट मेरा फोकस मेन मेजरली रहता है कि आपका जो रेवेन्यू ड्राइव हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है।
हम्म। ओके।
ठीक है, तो हम अब उसमें अब डेटा आपका देखो, एक तो दुकान है आपकी, तो हम लोग सेक्टर्स देखेंगे कि आपका जो रेवेन्यू है, आपके कॉम्पिटिटर जो है, बेंच मार्किंग एक उसे कहते हैं, तो बेंच मार्किंग भी हम लोग करते हैं। तो वी सी कि बाकी परफॉर्म बाकी इंडस्ट्री में कैसे वो जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं and how you are performing.
Okay.
ठीक है, this is one thing. And the other thing is अब रेवेन्यू का हम लोग सेगमेंट वाइज ब्रेक करते हैं कि आपका रेवेन्यू किस रीजन से ज़्यादा आ रहा है। जो आपकी दुकान है, आपकी जो आलमबाग में है या फिर आशियाना में, कौन सी दुकान ज़्यादा ज़्यादा चल रही है।
हम्म हम्म। ज़्यादा चल रही है। हम्म
एंड फिर अब देखते हैं कि आपका जो एम्प्लॉयज़ हैं वहाँ पे कैसे बढ़ रहे हैं, कि उनकी कैसे मूव हो रही है।
हम्म
तो आपकी अगर जैसे दुकान है, आपकी एक आलमबाग में दुकान है, एक वहाँ महानगर में दुकान है, एक आपके अलग अलग सेक्टर्स में दुकान है, तो हमारा रेवेन्यू में ही फोकस रहेगा।
हम्म।
हम लोग we will check कि आपका कौन कौन से टायर्स में आप कौन कौन से टायर सिटीज़ में आप दुकान खोल रहे हैं, हाँ, और उनका जो दुकान का है, जैसे उस दुकान का रेवेन्यू कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है।
अ, अपना वर्क है। हम्म।
ठीक है, उस जैसे ग्रोथ, हाँ, उस वहाँ पे उस सेक्टर में जैसे आपका टायर वन सिटी वन है तो वहाँ पे आपका रेवेन्यू कितना आ रहा है।
अच्छा। हम्म, ग्रोथ कितनी है रेवेन्यू की?
फिर आप जो आपने नई दुकान खोली हैं, जो आपने नए आउटलेट्स खोले हैं, सो वहाँ पे आपका क्या जो है मूव कर रहा है, आपका रेवेन्यू कैसे Trend change हो रहा है।
Right. Revenue is the K P I over there.
हाँ, revenue is a key thing जो any investor is more focused on.
Hmm. Right.
ठीक है,
सो बेसिकली क्या है कि अगर हम लोग देखें तो स्टार्टअप्स में भी समथिंग सिमिलर हो रहा है कि उनके रेवेन्यू के बेसिस पे uh, उनको जज किया जा रहा है।
हाँ, एवरीथिंग, हाँ, ऑन the देखो, they their valuation is also decided on their basis of revenue.
hmm. Okay.
So like if you are having a, a hundred crore revenue, so you will be granted a two or three multiple, so you will be valued at three hundred crore. On the basis of revenue you get valued.
Okay. Okay, so मतलब जैसे मेरा बिजनेस किसी को परचेज करना होगा तो वो मेरे रेवेन्यू के टू या थ्री टाइम्स ही मेरे को अ, पैसे देगा।
Hmm हाँ, एंड हाँ, ये भी आप सही कह रहे हो, लेकिन जो आपका रेवेन्यू होता है ना, we calculate it on on a different way.
Okay.
आपका जो फाइनेंशियल्स में रेवेन्यू आ रहा है वो एक्चुअल जो रेवेन्यू है उसको प्रेजेंट नहीं करता है। So we make some adjustments in those revenues, like some time आपने ना you have made some sale which is abnormal, like due to Covid आपका सेल आपकी ड्रॉप हो गई, प्लंज हो गई, but before that you are having a good, तो वी हाँ Good business, तो we will take adjustment for this Covid period कि ठीक है इतना आपका डंप आया, फॉल आया है, तो we will consider those factors and we will multiply according to that adjustments.
hmm. Okay. Right right. Hmm. Business, right. Okay. Okay, मतलब थोड़ा सा मतलब अ, मैं ये बताना चाहूंगा, जैसे हम लोग के ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होते हैं वो एक्चुअल फिगर्स दिखा रहे हैं, पर यहाँ पे अ, सूरज जैसे कि बता रहे हैं कि एफ डी डी में ये लोग उसका टेक्निकल एस्पेक्ट भी देखते हैं कि सेल किस वजह से कम हो रही है या सेल किस वजह से इंप्रूव हो रही है या अदर फैक्टर्स जो भी हैं, जैसे कि आपके रॉ मटेरियल परचेज है या अ, जो भी मतलब ले सकते हैं, डेटर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं, वो किस वजह से ऊपर नीचे हो रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ये लोग रिपोर्टिंग करते हैं एंड उसके अकॉर्डिंग एक कंपनी की वैल्यूएशन होता है।
Hmm correct correct. Valuation decide होती है and we will take, हम लोग उनका जो एबिटा है तो वो भी हम लोग सही, EBITDA is earning before interest and tax.
And EBITDA.
अब रेंट का एक्सपेंस इंडिया में हमारा जो इसमें डिफरेंट क्लासिफिकेशन होता है, हमने उसको जो है इंटरेस्ट में बांट दिया है या तो इंटरेस्ट है तो उसको हम लोग नीचे लेके चले जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
एंड अब क्योंकि ये तो हमारा रेंट है और ये तो हमारा ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, तो it should be considered in EBITDA. तो इस वन ऑफ the factor कि हम लोग क्यों हम लोग फाइनेंशियल्स को हम लोग कंसिडर नहीं करते जो एबिटा फाइनेंशियल्स का है, इसलिए हम लोग अपना एबिटा कैलकुलेट करते हैं
हम्म। ओके, सो ये तो हो गया टेक्निकल एस्पेक्ट, बहुत भारी जानकारी हो गई जो भी मतलब हम लोग के न्यू चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, फ्रेशर्स हैं या फिर जो भी एफ डी डी में जाना चाहते हैं, उनको इन डेप्थ इंफॉर्मेशन दे दी है सूरज ने कि ये काम होता है, ऐसे करना होता है।
जो एफ डी डी में जाना चाहते हैं।
तो अच्छा, वर्किंग आवर्स कैसे रहते हैं बिग फोर्स में?
वर्किंग आवर्स थोड़ा आपका it depends upon the basis of project. So generally if the investors are hiring you, so you have a limited bandwidth, so you have to turn around the data within around two to three weeks, three weeks या वन मंथ के अंदर आपको you have to report, prepare the report, and the pressure is high in that case.
hmm hmm. Okay.
ठीक है, if you are being hired by this investee, ठीक है, they want to check their data. See, they, no one is going to invest during that period, so we have this ample time, uh, three months it takes around. V D T is take around vendor due diligence we say. So vendor due diligence takes around three months.
Okay.
So we and that period is the work environment is good. You don't have to work on Saturdays and Sundays. But on the buyer side, the pressure is high. You have to work on even Saturday, and sometimes it takes, like I remember working till five o'clock and next day reporting at ten.
hmm hmm. कि सुबह पाँच बजे तक काम किया और फिर दस बजे फिर से वापस ऑफिस आना है।
पाँच बजे तक काम किया, फिर वापस रिपोर्ट करना है because you have to present this report to the investor.
okay. Okay.
अब तो ये थोड़ा अब इन this consulting industry ये आपका थोड़ा रहता है क्योंकि it's time consuming, ठीक है, आपका इंगेजिंग होती है, आपका you learn a lot, you have to work lot on your communication skills, क्योंकि the way you present, the way you talk is much more important in the consulting industry because you are directly interacting with the client, not only with the investors but the B D, those investees also.
हम्म हम्म। okay. अच्छा तो
So you have to make them understand also why we are taking this adjustment, why we are considering this, because ये तो पॉइंट इम्पैक्ट करेगा ना, इन्वेस्टर को भी इम्पैक्ट करेगा, या ये तो नेगेटिवली इम्पैक्ट कर सकता है, पॉजिटिवली इम्पैक्ट कर सकता है।
hmm हम्म
तो दोनों को अंडरस्टैंडिंग देना कि क्यों हो रहा है, ये हम लोग क्यों कर रहे हैं, एंड ये उनको भी साइड से भी होता है क्योंकि it's a multiple effect, क्योंकि रेवेन्यू को हम लोग तीन टाइम से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब अगर स्मॉल एक करोड़ का भी इम्पैक्ट लेते हैं तो तीन चार करोड़ का इम्पैक्ट बन जाता है उनकी जो जो फंडिंग उनको आनी है।
हम्म। Right. Right. Okay.
तो दोनों को understanding is more important.
Okay. So moving on to the next question, मैं सूरज से पूछना चाहूंगा कि सबको लगता है सीएस बहुत बोरिंग होते हैं, हम लोग की कोई पर्सनल लाइफ तो होती नहीं है, ठीक है, जो थोड़ी बहुत पर्सनल लाइफ होती है उसमें भी हम लोग काम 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 या अकाउंट्स और फाइनेंस की बातें करते हैं। तुम्हारा बचपन से स्पोर्ट्स में, extra को करिकुलर एक्टिविटीज में काफी इंटरेस्ट था, तो uh, मतलब ये बताओ कि तुम अपने फ्री टाइम में क्या करते हो?
Correct, correct. So free time में मेरे को तो जिमिंग पसंद है, तो हाँ gym.
Gymming, right.
So I was if I haven't clear my C A I would have gone for power lifting.
Okay.
तो uh, वहाँ पे मेरे को तो पावर लिफ्टिंग में बहुत uh, अलग से फील आता, अच्छा फील आता है when you lift the heavy weights.
Hmm.
So I could have gone that way also, but now in this consulting industry don't get the time <laughs> to uh, because see in this powerlifting thing you have to take a proper eight hour sleep, see, and you have to take proper food at the right time.
हाँ, right. तो अगर सीए सूरज नहीं होते तो एथलीट सूरज होते और इंडिया को एक दो मेडल तो मिल ही जाते।
हाँ।
<laughs> सो ओके।
<laughs> तो अब यहाँ पे तो ये तो ये तो रहता ही है, आपको एक क्रेज होता है ना कि आपको लाइफ में क्या अच्छा फील होता है, तो वो तो करना ही चाहिए।
हम्म। सूरज भाई, बहुत अच्छा लगा आपसे आज मिलके, आपने बहुत डिटेल में बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमारे साथ शेयर करी एंड I hope कि नेक्स्ट सेशन के लिए हम लोग जल्दी मिलेंगे and thanks a lot.
Thanks भाई। था तो वहीं पे गया था।
<laughs>
हाँ, और मेरे साथ जो है as a competent person Dasher गए थे। तो डैशर ने वो भाव नहीं दे रहा था, तो डैशर ने एक बार भौंक दिया, वो राइट टाइम हो गया और डैशर को अब शर्म आ गई, वो चला गया। अच्छे से गवर्नमेंट ऑडिट लखनऊ फॉर्म से मिलेंगे। Meet Dasher.
Hi Dasher,
Correct.
bye Dasher. <laughs>
भैया तुम्हारा भी इंटरव्यू होगा, तुम्हारे बारे में भी पूछेंगे। तुमने अच्छा बताओ क्या खाया आज सुबह, याद है क्या खाया था तो?